हाय एवरीवन, इस वीडियो में एक कराउजल बनाएंगे। तो अगर आपको पता नहीं कराउजल क्या होता है, बेसिकली आपने कभी ना कभी यूज़ किया होगा एक कराउजल को। जैसे कि टेस्टिमोनियल सेक्शन में आप देखते होंगे एक कार्ड रहता है और एक एरो रहती है, उस पर क्लिक करते हैं और कार्ड ऐसे ऐसे चलता रहता है। अगर मैं अपने स्क्रीन पे आऊँ, यहाँ पर अगर मैं स्क्रीन पे स्क्रीन पे आके मैं अपनी Portfolio साइट खोलता हूँ यहाँ पे, तो इधर नीचे जाएंगे तो यहाँ पे एक टेस्टिमोनियल्स का सेक्शन है, what my clients are saying. यहाँ पर एक कराउजल है, ठीक है। तो ये कराउजल जो है, ये कराउजल मैंने SwiperJS लाइब्रेरी का यूज़ करके बनाया है। तो यहाँ पर हमें एक लाइब्रेरी क्या होती है वो समझ में आ जाएगा कि लाइब्रेरी क्या होती है। फ्रेमवर्क तो बाद में ही समझ आएगा जब हम किसी फ्रेमवर्क को यूज़ करेंगे, लेकिन हम नेक्स्ट वीडियो से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं रिएक्ट जेएस। तो हमें थोड़ा सा डाउट होता है कि लाइब्रेरी क्या होती है। तो लाइब्रेरी बेसिकली जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ये चीज़ बनाया है Portfolio में, एकदम ये होम पेज है, लैंडिंग पेज है। तो यहाँ पर ये बैकग्राउंड में ये कुछ चल रहा है, आपको दिख रहा होगा। तो ये भी एक लाइब्रेरी का यूज़ करके ही मैंने बनाया है। इस लाइब्रेरी का नाम है मैटर जेएस, ठीक है। अगर आप यहाँ पे गूगल पे सर्च करते हैं मैटर जेएस, तो इस लाइब्रेरी का यूज़ किया है मैंने। यहाँ पे यही वाली है, यही वाली है शायद। तो इस लाइब्रेरी का यूज़ करके मैंने, ये देखो, ये मैटर जेएस लाइब्रेरी, इसी का यूज़ करके मैंने वो किया है, आ, ये चीज़ बनाया है, ये आ, जो ऐसे चल रहा है पीछे। तो मैटर जेएस लाइब्रेरी का यूज़ करके ये बनाया है। तो आ, और फिर ये सब कुछ एकदम H T M L C S S का यूज़ करके बनाया, ज़्यादा कोई लाइब्रेरी यहाँ पे नहीं यूज़ हुई है। फिर एक दूसरी लाइब्रेरी यहाँ पे यूज़ किया मैंने, SwiperJS। तो SwiperJS चल के देखते हैं कैसी दिखती है। यहाँ पे हम लिखेंगे swiperjs dot com या सीधा SwiperJS करके गूगल पे सर्च कर देंगे तो भी जो फर्स्ट लिंक आएगी swiperjs dot com, यही है SwiperJS का होम पेज, एक्चुअल लाइब्रेरी का ऑफिशियल पेज। तो यहाँ पे अगर हम इस पर क्लिक करें तो ये देखो एकदम अलग अलग कार्ड्स आते जा रहे हैं। तो ये SwiperJS लाइब्रेरी का यूज़ करके बनाया गया है। तो ऐसे ही हम इसी लाइब्रेरी का यूज़ करके बहुत सारे इस तरह से कराउजल्स बना सकते हैं। तो एक लाइब्रेरी क्या होती है? लाइब्रेरी बेसिकली कुछ पीस ऑफ कोड होता है जो कि हम अपने खुद के प्रोजेक्ट में इंपोर्ट करते हैं। जैसे कि मैं मैटर जेएस को क्लोज कर देता हूँ। मान लो मैं अपना प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहा था, यहाँ पे यहाँ पे मैं बना रहा था, इसका आपको सोर्स कोड भी मिल जाएगा अगर आप यहाँ पे आते हैं। तो गिटहब की सीरीज़ में जब मैंने ओपन सोर्स में कंट्रीब्यूशन वाली वीडियो बनाई थी, तब मैंने इस पर्टिकुलर Portfolio का गिटहब रिपोजिटरी दिखाया था। अगर मैं अपने पर्सनल उसमें आ जाऊं गिटहब में, तो यहाँ पर आपको रिपोजिटरी मिल जाएगी अनुराग सिंह बम, ठीक है। मेरे अनुराग सिंह बम अकाउंट पे जाके अनुराग सिंह बम नाम से रिपोजिटरी अगर आप ढूंढेंगे तो आपको ये पूरा कोड मिल जाएगा। और यहाँ पे अगर index dot H T M L पे जाएंगे तो यहाँ पे मैंने लाइब्रेरी इंपोर्ट की है ये देखो आ, ये SwiperJS, ठीक है। तो ये SwiperJS की मैंने लाइब्रेरी इंपोर्ट की है। और तो लाइब्रेरी क्या होती है, किसी का कोड हम अपने बड़े से कोड के अंदर रख देते हैं। तो ये सब कुछ मैं बना रहा था, जैसे मुझे SwiperJS की ज़रूरत पड़ी, जैसे मुझे कैरोसेल बनाने की ज़रूरत पड़ी, मैंने उस लाइब्रेरी को इंपोर्ट किया और यूज़ किया। तो चलो हम इमेजिन करते हैं कि हम आ, कुछ काम कर रहे थे, ठीक है, जैसे कि हम कुछ टेलविंड का यूज़ करके कुछ बना रहे थे और यहाँ पे अभी टेलविंड का सेटअप नहीं है, तो चलो पहले टेलविंड सेटअप कर लेते हैं। यहाँ पे अगर कोई भी स्टाइलिंग की ज़रूरत पड़ेगी तो हम आ, मतलब टेलविंड का यूज़ करके स्टाइलिंग करेंगे। तो एक बार मैं टेलविंड की वेबसाइट खोलता हूँ, क्योंकि मुझे सारी कमांड्स याद नहीं रहती हैं। मैं टेलविंड खोल लेता हूँ, क्या क्या है यहाँ पे आ, सीधा कॉपी पेस्ट करेंगे हम। ये npm install नहीं करना है, मैंने इंस्टॉल ग्लोबली कर दिया था, तो npx init tailwind कर देना है। यहाँ पे इनिशियलाइज हो जाएगी रिपोजिटरी। फिर उसके बाद यहाँ पे जाके ये चीज़ सेट कर देनी है, तो यहाँ पे आके मैं ये सेट कर दे, कर देता हूँ और इसको स्ट्रिंग के अंदर रखना होगा और ये सोर्स के अंदर नहीं है, ये सीधा ये सीधा डॉट स्लैश किसी भी फोल्डर के अंदर। और अगर हम चाहें तो अगर हम javascript नहीं देखना देना चाहते हैं तो हम इस तरह से केवल एचटीएमएल का भी आ, मतलब दे सकते हैं कि केवल एचटीएमएल फाइल है तो तो उसमें करली ब्रैकेट नहीं लगता है। अगर दो फाइल्स देनी होती हैं तब करली ब्रैकेट लगाते हैं। यहाँ पे एचटीएमएल हमने दे दिया है, ये हो गया। और आ, फिर उसके बाद क्या करना है, एक टेलविंड ये वाली input dot C S S नाम से फाइल क्रिएट करनी है, input dot C S S इस नाम से फाइल क्रिएट करनी है, तो और इसमें ये पेस्ट कर देना है। अब यहाँ पर ये कंपोनेंट्स का मतलब क्या होता है ये मैंने अभी भी नहीं बताया है। तो आ, ये बेसिकली टेलविंड के प्लगइन्स होते हैं। टेलविंड में अलग अलग तरह के प्लगइन्स हम इंस्टॉल करते हैं, तो वहाँ से जो भी सी एस एस आएगा वो यहाँ पे आएगा, ठीक है, मतलब वो इस ऐड कंपोनेंट के कारण आएगा। अगर आपको टेलविंड के बारे में और भी सीखना है, वैसे जितना हमने सीख लिया वो मोर देन इनफ है, किसी भी प्रोजेक्ट में उतने की ज़रूरत पड़ेगी। टेलविंड बेसिकली सी एस एस ही है, सी एस एस ही हम लिखते हैं टेलविंड जब यूज़ करते हैं, और आ, मतलब आ, वो जो सी एस एस लिखा जाता है वो टेलविंड के द्वारा लिखा जाता है, हम बस केवल क्लासेस लगाते चले जाते हैं। लेकिन अगर आपको आ, सीखना है टेलविंड के बारे में और भी, तो यूट्यूब पे अगर आप जाएंगे तो इनका टेलविंड का खुद का चैनल होता है, टेल tailwind css. अगर हम लोग टेलविंड सर्च करेंगे तो टेलविंड टेलविंड लैब्स ये करके इनकी खुद की वेबसाइट है, और यहाँ पे ये लोग काफ़ी अच्छे से काफ़ी चीज़ें पढ़ाए हैं। पूरा ये टेलविंड का प्लेलिस्ट है और इसमें क्या क्या नई चीज़ें आती हैं वो सब कुछ ये लोग अपडेट करते रहते हैं, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। और भी ये ऑफिशियल जगह है, यहाँ से देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। और फिर इसका डॉक्स है ही, ठीक है, यहाँ पे डॉक्स आप पढ़ के जान सकते हैं। यहाँ पे कस्टमाइजेशन में बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, तो आपको डॉक्स पर अगर कुछ भी नया सीखना है तो डॉक्स पढ़ सकते हैं। और जितना हमने पढ़ लिया वो उतना मोर देन इनफ है। और मैं यहाँ पे ठीक है, इतना मैंने कर दिया है। अभी मैं ये कमांड रन करता हूँ यहाँ पे आके इसमें यहाँ पे, ठीक है। तो ये बार बार कमांड मुझे यहाँ से कॉपी पेस्ट ना करनी पड़े, उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इस आ, मैं एक आ, ये npm init कर सकता हूँ यहाँ पे init डैश वाई, यानी कि मैं यहाँ पे पैकेज डॉट जेसॉन का एक आ, वो फाइल क्रिएट कर लूँगा। और यहाँ पे मैं स्क्रिप्ट में मैं टेलविंड की स्क्रिप्ट डाल देता हूँ, टेलविंड ये कर दूँगा, और वही जो मैंने कॉपी किया था वो मैं पेस्ट कर देता हूँ। और यहाँ से मैं सोर्स हटा देता हूँ ये, और यहाँ से भी मैं सोर्स हटा देता हूँ। ये आउटपुट फाइल हो गई, ठीक है, इतना हो गया। अब अगर हम इसको स्टार्ट करें, मैं एक बार इधर से ही यहाँ पे कॉमा लगाना है मुझे। अगर हमें इस स्क्रिप्ट को रन करना है तो हमें लिखना है npm start, npm start नहीं, npm run tailwind, ये कर देंगे तो हमारा टेलविंड स्टार्ट हो जाएगा। और टेलविंड ये हमारा HTML file को वॉच करना इसने स्टार्ट कर दिया है। अभी हमने कोई भी क्लास यूज़ नहीं की है तो मैं कोई क्लास यूज़ कर लेता हूँ, BG green या ग्रे जो भी है, ग्रीन कर देते हैं इसको, बस ऐसे ही। तो इसने बिल्ड कर दिया है और मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। और अभी इसको मैंने लिंक नहीं किया, आउटपुट फाइल को अपने स्टाइल डॉट मतलब एच टी एम एल में मैंने लिंक नहीं किया। तो मैं करता हूँ लिंक सी एस एस और आउटपुट डॉट सी एस एस, तो इसको मैंने लिंक कर दिया और मैं इसको लाइव सर्वर के साथ ओपन कर लेता हूँ। मेरा इनिशियल सेटअप हो गया, ये ग्रीन कलर बैकग्राउंड में आ गया है, तो आ, सही है। अब मैं यहाँ पे आपको एक और नई चीज़ बताना चाहता हूँ। अगर हम टेलविंड की वेबसाइट पे जाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे एक कंपोनेंट्स करके एक सेक्शन है, इस पर अगर क्लिक करेंगे तो tailwind U I dot com पे चले जाएंगे हम। अगर हम यहाँ पे आएंगे तो tailwind C S S dot com है पीछे, लेकिन यहाँ पे अगर अगर क्लिक करते हैं तो दूसरी वेबसाइट ही खुल गई, tailwind U I dot com, ठीक है। यहाँ पे देखो tailwind U I dot com खुल गई है और यहाँ पे यू आई के बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं अलग अलग, जिसको हम बड़े आराम से अपने सिस्टम में इंपोर्ट कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तो चलो यहाँ से कोई भी हीरो सेक्शन या मतलब एक सेक्शन इंपोर्ट करके देखते हैं। मैं ब्राउज कंपोनेंट्स करके होगा यहाँ पे, ये है ब्राउज कंपोनेंट्स, इसको मैंने ले लिया है। यहाँ पे देखो प्राइसिंग का अलग अलग सेक्शन है और हीरो सेक्शंस, ये हीरो सेक्शंस हैं। और यहाँ पे सारी चीज़ें फ्री नहीं है। यहाँ पे अगर जैसे यहाँ पे आएंगे तो फर्स्ट वाला चीज़ फ्री है, ठीक है, फर्स्ट वाला फ्री है, लेकिन नीचे जाएंगे तो यहाँ पे गेट कोड का ऑप्शन आ रहा है और इस पर क्लिक करेंगे तो ये पैसा मांग रहा है। तो जो भी फ्री है उसको हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसका कोड अगर कॉपी करूँ, H T M L, H T M L code, मैंने इसको कॉपी कर लिया है और मैं यहाँ पे आके पेस्ट करता हूँ। ये बैकग्राउंड कलर हटा देते हैं, मैं सब कुछ यहाँ से हटा देता हूँ। मैं ये पूरा कॉपी करके कोड पेस्ट करता हूँ तो आ, ये देखो, ये मैं कहाँ, मैंने कहाँ खोल लिया है। अरे एक बार मैं फिर से लाइव सर्वर के साथ इसको ओपन करता हूँ। मैंने शायद वो टैब बंद कर दिया। तो ये देखो इतना चीज़ मुझे बना बनाया ऑलरेडी मिल गया, ये इतना चीज़, और ये एकदम रिस्पॉन्सिव है। अगर हम इसको छोटा करेंगे, एक बार मैं रिलोड कर देता हूँ, देखो रिस्पॉन्सिव है ये ये यहाँ पे हैमबर्गर मेन्यू भी खुल के आ रहा है, लेकिन यहाँ पे फंक्शनैलिटी नहीं ये लोग देते हैं, ये लोग बस स्टाइलिंग देते हैं। फंक्शनैलिटी हमें खुद से javascript का यूज़ करके इंप्लीमेंट करनी होगी, ये क्लोज नहीं होगा। अगर हमें हम इस पूरे चीज़ को डिलीट कर दें, ये पूरे डिव को, तो यहाँ पे हैमबर्गर मेन्यू का आइकन मिलेगा। तो इस पर हमें क्लोज करके, मतलब क्लिक करके क्लोज ओपन करवाना है हमें खुद से javascript का यूज़ करके। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये लोग ऐसा नहीं देते हैं। तो मान लो कि हम लोग ये वेबसाइट बना रहे थे, लेट सपोज हम लोग ये वेबसाइट बना रहे थे। अब इसके बाद हमें एक कराउजल की ज़रूरत है, हमें कराउजल बनाना है इस तरह से, जैसे मेरे इस वेबसाइट पे है। तो मैं यहाँ पे अगर चाहूँ तो मैं खुद से लिखूँ javascript सब कुछ लॉजिक, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा और इतने अच्छे से बनेगा भी नहीं, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम टेलविंड मतलब टेलविंड नहीं, हम स्वाइपर जे एस डॉट कॉम पर जाएंगे। यहाँ पे जाना है और यहाँ पे हमें देखना है डेमोज, बस सीधा डेमोज पे पहुँच जाओ, डेमो देखना है। और डेमो में आके जब हम देखेंगे तो हमें दिख जाएगा कि हमें किस तरह से चाहिए। जैसे ये बहुत ही डिफ़ॉल्ट है, बहुत ही सिंपल सा है। यहाँ पे फिर ये एरो करके है ये वाला, और फिर अगर नीचे आएंगे तो यहाँ पे ये सब डॉट्स बने हैं, लेकिन ये डॉट्स अभी काम नहीं कर रहे हैं, मतलब क्लिकेबल नहीं है। इसको हम क्लिकेबल भी बना सकते हैं, ठीक है। ये देखो ये दूसरा है, और यहाँ पे डॉट्स का साइज छोटा बड़ा है। तो इसमें आपको देखते जाना है कौन सा आपको अच्छा लग रहा है, कौन सा आपको चाहिए। बहुत ही सिंपल सा है ये, ठीक है। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक क्लिकेबल भी है, और यहाँ पे नीचे जाएंगे तो कुछ थोड़ा सा आ, मतलब ज़्यादा अच्छा अच्छा है। जैसे कि अगर हम इस पर इसको देखें तो ये देखो इमेजेस हैं यहाँ पे। तो मान लेते हैं कि हमें ये वाला चाहिए, नहीं तो और भी हैं, और भी अच्छे अच्छे हैं। पैरालैक्स है, लेज़ी लोड है, ये देखो पैरालैक्स है, ये इस तरह से ऐसे चलता रहेगा बैकग्राउंड में। और भी है यहाँ पे auto play, effect, cube, cards. ये देखो कार्ड्स जो स्वाइपर जेएस की एकदम होम वेबसाइट पे था, वो कुछ उस तरह से है। तो चलो हम ये वाला बनाते हैं, या ये वाला बनाएं, एकदम फ्लिप हो रहा है, कौन सा बनाए, इतना सारा अच्छा अच्छा है। तो ये वाला बनाते हैं, ये जो फ्लिप हो रहा है इसको हम लेते हैं। तो इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, हमें इस कोर पे क्लिक करना है। अगर हम H T M L C S S का यूज़ करके बना रहे हैं, कोर पे क्लिक करेंगे तो एक नए टैब में इसका पूरा कोड खुल जाएगा। वी एस कोड की तरह ही रहेगा, लेकिन यह है कोड सैंडबॉक्स, एक वेबसाइट है जहाँ पे हम वी एस कोड की तरह ही सारा कोड यहाँ पे हम लिख सकते हैं, अलग अलग फाइल्स क्रिएट कर सकते हैं। समझ लो ऑनलाइन वी एस कोड की तरह ही। तो ये इतना पूरा कोड है। तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ से कॉपी करना है। ये यहाँ पे जो इसके हेडर में लगा है, एक तो इसका सी एस एस कॉपी करना है, ये कॉपी कर लेते हैं।
हमें अपने इसके हेड टैग में लगा देना है, हेडर नहीं हेड टैग में लगाना है। और तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और मैं इस इस चीज़ को पूरे डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि फालतू में ये कंफ्यूजन क्रिएट करेगा। आप मान लो कि हम प्रोजेक्ट बना रहे हैं, उसमें हम इंक्लूड करने जा रहे हैं नया कोड, तो हमने उनका सी एस एस इंपोर्ट कर लिया है, ये उनका सी एस एस इंपोर्ट हो गया, इसको मैं ऊपर रखता हूँ। और फिर इनका जो आ, कुछ वैसा सी एस एस है, मतलब स्टाइल करके सी एस एस है, तो इसको भी कॉपी कर लेते हैं। स्टाइल टैग पूरा यही स्टाइल टैग ही कॉपी कर लेते हैं और इसको कॉपी करके हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया और चाहे तो एक अलग से सी एस एस फाइल बना के वहाँ पे रख सकते हैं। और फिर यहाँ पे ये है एक javascript यहाँ पे है इनका, ठीक है। तो इस javascript को इन्होंने बॉडी के अंदर इंपोर्ट किया, लेकिन मैं यहीं पे इंपोर्ट कर लेता हूँ। मैं इस सी एस एस के बाद इंपोर्ट करता हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे डिफर एट्रीब्यूट लगा दूंगा ताकि एरर ना आए, ये लोड हो जाए पहले, रन हो बाद में, मतलब हमारा पूरा एच टी एम एल पार्स हो जाए उसके बाद रन हो। इसको मैंने ऑलरेडी बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो आ, ये फिर उसके बाद कुछ javascript है इनकी, ठीक है। तो javascript से पहले इस इनका जो एच टी एम एल है बॉडी के अंदर उसको कॉपी करना है, तो इसको कॉपी कर लेते हैं, बॉडी के अंदर का एच टी एम एल बॉडी के अंदर डाल देते हैं। और फिर javascript जो है एक javascript फाइल में हम रखते हैं, एकदम से स्क्रिप्ट टैग में नहीं रखेंगे, एक javascript फाइल में क्रिएट कर देता हूँ स्क्रिप्ट डॉट जे एस। यहाँ पे मैं पूरा कोड पेस्ट कर देता हूँ और इसमें मैं लिंक कर देता हूँ एच टी एम एल के अंदर, और हमें इसके नीचे लिंक करना है, ठीक है। नीचे लिंक करने पे एकदम सही से चलेगा, ठीक, नहीं तो वो पहले चल जाएगा और एरर आएगी। अगर हम यहाँ पे स्क्रिप्ट डॉट एस आर सी ये करें और फिर यहाँ पे dot slash source script dot J S ये लिंक कर देते हैं और यहाँ पे भी डिफर एट्रीब्यूट लगा देते हैं, ठीक है। चलो चल के देखते हैं, बन गया है ये, कुछ करना ही नहीं पड़ा। देखो इतना बन चुका है हमारा ये, और काफ़ी छोटा लग रहा है। तो अब ये जो छोटा लग रहा है इसको हम छोटा बड़ा कर सकते हैं, किसका यूज़ करके, हम आ, सीधा अपना javascript का यूज़ करके, javascript बोल रहे हैं, टेलविंड का यूज़ करके हम इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे कुछ विड्थ हाइट दी होगी, इसीलिए ये छोटा है पूरा। इंस्पेक्ट करते हैं, देखते हैं, ये जो पूरा कार्ड है ये इसकी विड्थ और हाइट 300-300 पिक्सल है यहाँ पे, ठीक है। तो उसी को हम बड़ा छोटा कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे देखें तो ये 300-300 पिक्सल जो है ये यहीं पे दिया है, तो इसको हम रिमूव भी कर सकते हैं। मैं रिमूव कर देता हूँ तो बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो गया, ठीक है। और अगर हम पूरा सी एस एस रिमूव कर दें मैं पूरा रिमूव कर देता हूँ। तो आ, तो काम तो कर रहा है लेकिन आ, मतलब स्टाइलिंग नहीं है। तो स्टाइलिंग हम खुद से कर सकते हैं। ये जो स्टाइलिंग है, ये स्वाइपर रैपर है, ये स्वाइपर माई स्वाइपर है। तो यहाँ पे हम इसकी विड्थ सेट कर सकते हैं टेलविंड का यूज़ करके, और विड्थ 32 कितना हो जाएगा, ये तो बहुत ही कम है। विड्थ 80 96 और हाइट भी 96 कर देते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा ही बड़ा रहेगा। तो ये देखो बन गया। तो इस तरह से हम बड़े आराम से एक स्वाइपर बना सकते हैं। और यहाँ पे अभी ये क्लिकेबल नहीं है और हम इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं कितना भी चाहें। जैसे ये इमेज है, अगर आप चाहते हैं कि ये इतना बड़ा ना रहे, थोड़ा सा छोटा रहे, ठीक है। जैसे इसका जो पेरेंट है वो इतना बड़ा है पूरा, ये ये जो पूरा पेरेंट है वो इतना बड़ा है, ठीक है। ये पेरेंट है तीन सौ three hundred eighty four by three hundred eighty four pixels और इमेज जो है, इमेज भी उतनी ही बड़ी है, उतनी बड़ी है। तो हम अगर चाहें तो इमेज को या उसके अंदर के कार्ड्स को थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं। तो इमेज को ही मैं छोटा करता हूँ। ये इमेज है, इमेज को मैं, बहुत सारे इमेजेस हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं क्लास दे देता हूँ विड्थ 80 ये कर देते हैं। तो अभी ये सेंटर में नहीं है, लेकिन हम सेंटर में भी कर सकते हैं। कैसे, यहाँ पे आएंगे, इसमें हम कर सकते हैं फ्लेक्स और आइटम सेंटर, सेशन नहीं दे रहा है मुझे, और फिर जस्टिफाई, ये आइटम सेंटर जस्टिफाई सेंटर ये कर दिया, ये इस तरह से छोटा हो गया। अब हमें ये सारी बटन्स भी दिख रही हैं आराम से। तो हम जैसे चाहें वैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये अगर हमें बॉर्डर रेडियस देना है तो हम बॉर्डर रेडियस दे सकते हैं, यहाँ पे राउंडेड एल जी ये कर सकते हैं। तो इमेज को मैंने इमेज को ही दिया है ना, राउंडेड एल जी, ठीक है। एक बार मैं यहाँ पे देखता हूँ, ये अप्लाई नहीं हुआ, यहाँ पे क्लास अप्लाई नहीं हुई है। एक बार मैं इसको सेव करता हूँ, फिर से रिलोड करता हूँ तो भी ये अप्लाई नहीं हो रहा है।
ओके, एक कोई इमेज छूट गई है, एक कोई इमेज मिस हो गई है, फर्स्ट वाली इमेज में मैंने नहीं दिया है, राउंडेड एल जी ये। तो देखो सबका कॉर्नर भी छोटा हो गया। और भी अगर विड्थ छोटा करना है तो और भी छोटा कर सकते हैं ताकि एरो से भी ये दूर रहे। और अगर इसको हमें क्लिकेबल करना है तो कैसे क्लिकेबल करेंगे, तो हमें क्या करना है, वैसे मुझे तो पता है आ, क्योंकि मैंने कई बार यूज़ किया है, एक यहीं पे नेविगेशन में क्लिकेबल ट्रू अगर हम कर देंगे तो ये क्लिकेबल हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे भी अगर हम देखें तो क्लिकेबल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे आऊँ और क्लिकेबल ट्रू ये कर देंगे तो वो क्लिकेबल हो जाएगा। ये अभी भी हुआ नहीं, मुझे याद है ये वैल्यू ऐसे ही देनी है क्लिकेबल। अब ये एग्जैक्टली यहाँ पे देनी है या पेजिनेशन के अंदर देनी है, ये मुझे याद नहीं है खुद, ठीक है। तो आपको भी कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये वहाँ पे देनी थी, ठीक है। तो क्लिकेबल ये कर दिया तो ये हो गया। तो आपको कैसे ढूंढना है, आपको यहाँ पे आना है डेमोज में। डेमो में आपको देखना है कि कौन सा है जिसमें ये क्लिकेबल है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये पेजिनेशन है, डायनेमिक है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो यहीं पे किसी में आ जाएंगे तो कहीं ना कहीं आपको क्लिकेबल मिल जाएगा, ठीक है। जहाँ पे क्लिकेबल मिले उसका कोड आपको देखना है। यहाँ पे यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे क्लिकेबल है, ठीक है, तो वहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे भी क्लिकेबल है, यहाँ पे भी क्लिकेबल है। तो इसका आपको डेमो देखना है, कोर वाला डेमो देखना है। डेमो यहाँ पे आपको जाके javascript को देखना है कि इन्होंने क्या किया है ताकि ये क्लिकेबल हो गया है। और यहाँ पे अगर आप आके देखेंगे तो यहाँ पे क्लिकेबल ट्रू लिखा है, तो इस तरह से ये बन गया, ठीक है। और अगर आपको और भी कार्ड्स और भी कराउजल्स यहाँ पे रखने हैं तो कैसे रखेंगे, ठीक है। अगर हम और भी रखना चाहते हैं तो कैसे रखेंगे, तो उसके लिए हमें यहाँ पे देखना होगा, एक मल्टीपल करके होगा कि मल्टीपल मल्टीपल स्वाइपर्स अपने वेबसाइट के अंदर मल्टीपल स्वाइपर्स कैसे रख सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको ओपन करता हूँ कोर। एक स्वाइपर तो ठीक है, एक वेबसाइट में हो सकता है कि हमें कई सारे कैरोजल्स रखने हो, तो उस केस में कैसे करेंगे। यहाँ पे देखो कई सारे कैरोजल्स हैं, तो उसमें अलग अलग कैरोजल की अलग अलग आईडी होती है। यहाँ पे जैसे जो स्वाइपर जो वन है उसका आईडी है स्वाइपर, जो टू है उसकी आईडी है स्वाइपर टू, और जो थ्री है उसकी आईडी है स्वाइपर थ्री। और यहाँ पे जब javascript लिख रहे हैं तो हर एक के लिए अलग अलग है, ठीक है। तीनों के लिए तीन अलग अलग javascript है, अलग अलग तरह से इन्होंने स्वाइपर क्रिएट किया है। तो इस तरह से हम भी क्रिएट कर सकते हैं, बस हमें इतना सा जानना है। तो फॉर एग्जांपल अगर हमें ये वाला स्वाइपर चाहिए, ये बहुत कूल लग रहा है, ये वाला भी है मस्त, दोनों सेम है। Thumbs gallery, thumbs gallery loop, loop यानी कि ये इनफाइनाइट लूप है। अगर हम यहाँ पे जाएंगे तो लास्ट के बाद ये ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, लास्ट के बाद ये ख़त्म हो गया। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि लास्ट के बाद फिर से फर्स्ट से स्टार्ट हो, तो यहाँ पे लूप का, यहाँ पे कहीं आपको लूप दिख जाएगा, ठीक है, तो वो लूप वाला ले लेना। जैसे कि मैं इसी को अगर ओपन कर लूँ, इसका कोर वाला वर्जन, तो यहाँ पे वैसे इसको रिएक्ट के साथ भी यूज़ कर सकते हैं आप। इसका बस आपको कोड ही कॉपी करना है बस, और फिर उसके बाद स्टाइलिंग को कस्टमाइज़ कर लेना अपने हिसाब से। तो यहाँ पे अगर आप आएंगे तो यहाँ पे लूप यहाँ पे कहीं लिखा होगा, ये देखो लूप ट्रू है, ठीक है। तो इस लूप ट्रू को यहाँ पे डाल देना है, ये लूप ट्रू अगर हम डाल देंगे तो लास्ट के बाद भी ये लास्ट के बाद भी ये ख़त्म नहीं हो जाएगा, ये फर्स्ट से फिर से स्टार्ट हो जाएगा, ये देखो। तो इस तरह से हम ये वैल्यू डाल सकते हैं, यानी कि जितने भी एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पे मोर देन इनफ हैं कुछ भी आपके लिए आपको करने के लिए, ठीक है। तो अब मैं ये वाला करता हूँ, ये थम्स गैलरी कहाँ गया, इसका पूरा मैं सी एस एस कॉपी करता हूँ, सी एस एस नहीं एच टी एम एल है ये। तो इस पूरे चीज़ को हमें कॉपी करना पड़ेगा, पूरे को मैं कॉपी कर लेता हूँ और ठीक है, बॉडी के अंदर का मैं पूरा कॉपी करके इधर मैं नीचे पेस्ट कर देता हूँ, पेस्ट हो गया। और यहाँ पे जो आईडी है इसको हमें आईडी टू करनी पड़ेगी, आईडी हमें दूसरी करनी होगी, सेम आईडी नहीं दे सकते हैं हम। तो ये फर्स्ट वाली होगी और इसको नहीं, हमें यहाँ पे आईडी स्वाइपर टू कर देना है, टू थ्री जो भी मन हो, कुछ भी अलग भी कुछ भी अलग कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे जो javascript है इसका, इसकी javascript को कॉपी करेंगे और यहाँ पे दो दो चीज़ें हैं एक्चुअल में, दो दो कैराउजल्स हैं यहाँ पे। ये देखो, मतलब ये एक जो नीचे आ रहा है ये एक दूसरा कैराउजल है जो कि ऊपर वाले कैराउजल से कनेक्टेड है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे वन टू ऐसा करके देना होगा। तो टू ये वाला है ऊपर वाला, ठीक है। तो मैं ये दोनों कॉपी कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे आके पेस्ट कर देता हूँ। तो हमारा जो था ये वन था, ठीक है। और फिर हम आ, इसका नाम दे देते हैं टू और इसका नाम आ, इसका नाम थ्री कर देते हैं, ठीक है। इसका नाम थ्री कर दिया और इसका नाम यहाँ पे भी थ्री कर देंगे और इसका नाम टू ऑलरेडी है। यहाँ पे अगर हम क्लास देखेंगे तो इसका नाम टू ऑलरेडी है। तो अभी अगर हम चल के देखें इसको तो यहाँ पे ये चीज़ बन चुका है। बस इसकी सी एस एस हमने नहीं कॉपी की है तो थोड़ा सा ये बहुत ही बड़ा बड़ा आ रहा है। अगर हम सी एस एस भी कॉपी कर लेंगे तो एकदम से फिक्स हो जाएगा। ये इतना पूरा सी एस एस अगर हम कॉपी करके डाल दें यहाँ पे, एक मैं अलग से style dot C S S create कर लेता हूँ, स्टाइल डॉट सी एस एस ये क्रिएट कर लेता हूँ, यहाँ पे डाल देता हूँ और एच टी एम एल में मैं लिंक कर देता हूँ style dot C S S, link style, ये कैसे कर रहा हूँ, लिंक सी एस एस, ये हो गई, ठीक है। अब अगर हम देखें इसको, ये कनेक्ट नहीं हुआ है, क्या हुआ है, कुछ तो दिक्कत हुई है। ओके, स्टाइल डॉट सी एस एस, ठीक है। यहाँ पे शायद मैंने क्लासेस का नाम चेंज कर दिया है इसलिए हो हो गया है। यहाँ पे जो क्लास का नाम है, जो यहाँ पे स्वाइपर जहाँ जहाँ भी क्लास है इस तरह से, उसका नाम मैंने स्वाइपर थ्री कर दिया है। स्वाइपर थ्री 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 ये है, इसको भी थ्री, इसको भी थ्री, सारा स्वाइपर थ्री। तो इस तरह से हो गया। एक्चुअल में ये कॉन्फ्लिक्ट करने लगा है क्योंकि ऊपर वाला भी, ऊपर वाली भी स्टाइल्स थी, इसकी भी स्टाइल्स थी, तो मैं पूरी स्टाइल ही हटा देता हूँ। मैं खुद से स्टाइल दे दूंगा इसको। मैं इसके पूरे कंटेनर को आ, मैं इस सी एस एस को अनलिंक कर देता हूँ। इसका जो पूरा कंटेनर है यहीं पे मैं विड्थ विड्थ 96 और एच 96 ये कर दिया। ओके, और सेम चीज़ मैं यहाँ पे भी कर देता हूँ, तो ये सही है। ये ये हो गया स्वाइपर टू और ये हो गया थ्री, तो आ, सही है।
ये अब एकदम सही से काम कर रहा है। अगर हमें यहाँ पे मार्जिन टॉप देना है तो हम मार्जिन टॉप दे सकते हैं, मार्जिन टॉप फोर इस तरह से थोड़ा सा गैप हो जाएगा। और बेसिकली जो भी कस्टमाइजेशन करना है अब हम सीएसएस का यूज़ करके कर सकते हैं। इसके अंदर हमें जो भी रखना है वो रख सकते हैं। इस तरह से इसे स्लाइड होता रहेगा और एकदम अच्छे से हम स्वाइपर बना सकते हैं। तो यहाँ से आपको जो भी एग्जांपल अच्छा लगे वो आप कॉपी कर सकते हैं। रिस्पॉन्सिव ब्रेक पॉइंट्स कैसे लगाने हैं ये सब आप खुद से ही एक्सपेरिमेंट करेंगे, आपको एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा। और ये जो लाइब्रेरी है ये बहुत ही अच्छी है एक कराउजल बनाने के लिए। हमें ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है, ऑटोमेटिक सब कुछ काम करने लगता है। और यही होती है एक लाइब्रेरी, यानी कि हमें एक फीचर इंप्लीमेंट करना है, लाइब्रेरी हमें एक फीचर देती है, एक कोई एक पर्टिकुलर फीचर देती है जिसको हम अपने प्रोजेक्ट के अंदर इंपोर्ट करते हैं और उसका यूज़ करते हैं। बेसिकली किसी के द्वारा लिखा हुआ कोड जो कि एक पर्टिकुलर काम करता हो, एक स्पेसिफिक काम करता हो। और फ्रेमवर्क क्या होता है? फ्रेमवर्क बेसिकली ऐसा होता है कि फ्रेमवर्क हमें एक प्रोजेक्ट क्रिएट करके देगा। फ्रेमवर्क हमें प्रोजेक्ट क्रिएट करके देगा। ये जो हमने खुद से प्रोजेक्ट क्रिएट किया है ना, ये हम फ्रेमवर्क जब यूज़ करेंगे तो हम खुद से प्रोजेक्ट नहीं क्रिएट करते हैं। फ्रेमवर्क खुद उसका पूरा कमांड होता है, उसका यूज़ करके हम एक प्रोजेक्ट पूरा क्रिएट करेंगे और उसमें ये लिखा रहेगा कि मतलब बताया जाएगा कि तुम्हें स्टाइल यहाँ पे रखनी है, एच टी एम एल यहाँ पे रखना है, javascript यहाँ पे लिख, लिखनी है। तो वो सब कुछ डिसाइड करके रखता है जो फ्रेमवर्क होता है। तो जब हम नेक्स्ट जेएस पढ़ेंगे तो नेक्स्ट जेएस एक फ्रेमवर्क होता है, वो बताता है कि तुम तुम्हें जो पेजेस हैं सारे वो इस डायरेक्टरी में रखना है और जो ए पी आईज हैं उसको दूसरे डायरेक्टरी में रखना है। तो वो होता है एक फ्रेमवर्क, ठीक है। ये एक लाइब्रेरी होती है और इसको मैंने इसलिए कवर कर दिया ताकि हमें एक प्रैक्टिकल एग्जांपल मिल जाए रिएक्ट जेएस पढ़ने से पहले ये लाइब्रेरी क्या होती है, कैसे यूज़ करते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको एक कराउजल बनाना अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आप इसको जैसे भी चाहें वैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं और आ, आ, ये सब कुछ आप जो भी लिखेंगे वो टेलविंड का यूज़ करके कस्टमाइज़ करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको आ, सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन या कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में पूछ लेना और आप चाहें तो आप Telegram group ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ भी अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं और संडे लाइव में भी अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। हम लोग हर संडे रात आठ बजे लाइव करते हैं। गूगल मीट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे भी कोई भी क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करने जा रहे हैं रिएक्ट, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप रिएक्ट के लिए बहुत ही एक्साइटेड होंगे। मिलते हैं रिएक्ट के फर्स्ट एपिसोड में या फर्स्ट ट्रेलर में, जो भी है। तो चलो बाय बाय।